अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी रेस्टोरेंट स्टाइल tandoori chicken की रेसिपी जो एकदम चटपटा, चटखारेदार, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनेगा और बहुत ज़्यादा यमी, सभी को बहुत पसंद आएगा, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। tandoori chicken बनाने के लिए हमने यहाँ पर चार पीस लिए हैं। देखिए चिकन के इस तरह से होल चिकन पीसेस ले लिए हैं इस तरह से। वज़न में नापेंगे तो ये एक किलो के होंगे। छोटे पीस लिए हैं हमने, छोटे साइज़ के। अच्छे से हमने इसको वॉश कर लिया था, ड्राई कर लिया, छन्नी में डालकर रख दिया जिससे कि इसका सारा पानी निकल गया। अब इसमें लगाने हैं हमें कट्स, इस तरह से गहरे गहरे कट्स लगा लिए हैं। ये देखिए कट्स लगाने से जब हम मसाला इसको मैरिनेट करेंगे ना मसाले में, तो बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, अंदर तक इसके जूसेस जाएंगे। अब देखिए हमने इसको फर्स्ट मैरिनेशन में रखना है, तो इसके लिए वन टीस्पून एक बोल में हमने नमक ऐड कर दिया है और हमने यहाँ पर लिया है चार से पाँच टेबल स्पून विनेगर, जो हम चाउमीन वगैरह में यूज़ करते हैं, वही विनेगर लिया है। और अब अच्छे से इस सोल्यूशन को हमें चिकन के पीसेस पर लगा लेना है बहुत अच्छे से। जो हमने कट्स लगाए ना उसके अंदर भी अच्छे से लगा लीजिएगा। आप चाहें ब्रश की मदद से लगा सकते हैं या फिर हाथ से भी इसको लगा सकते हैं। अच्छे से कोट कर दिया है सभी पीसेस पर। अब इसको मैरिनेट करने के लिए रख देंगे फ्रिज में एक घंटे के लिए। तो यहाँ पर देखिए एक घंटे के लिए हमने रख दिया था, अब एक घंटा हो चुका है, फ्रिज से बाहर निकाल लिया है। और देखिए चिकन का कलर भी चेंज हो गया है, सारे फ्लेवर्स अंदर आ गए हैं और चिकन इस प्रोसेस के करने से बहुत ही ज़्यादा मॉइस्ट, जूसी और सॉफ्ट बनेगा। अब देखिए हमने चिकन को एक प्लेट में निकाल लिया है और जो इसके जूसेज है ना उसी में हमने मसाले ऐड कर देने हैं। तो दो टेबल स्पून, दो बड़े चम्मच सोया सॉस ऐड कर दीजिए और वन टीस्पून यहाँ पर मैंने चिली फ्लेक्स लिया है। ये तीखे नहीं होते हैं, नॉर्मल कुटी हुई लाल मिर्च लेंगे ना आप तो वो तीखी होती है। तो वन टीस्पून हमने ऐड किया है और वन टीस्पून यहाँ पर मैंने गार्लिक पाउडर ऐड किया है। और अगर आपके पास गार्लिक पाउडर नहीं है तो आप लहसुन को लीजिए, पीसिए और वन टीस्पून इसमें ऐड कर दीजिए फ्रेश। वन टीस्पून काली मिर्च का पाउडर ऐड कर दिया है, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर ऐड कर दिया है और हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देना है इसमें। वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देना है, नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं बट कलर अच्छा आता है। वन टेबल स्पून हमने यहाँ पर कसूरी मेथी लिया, इसको रोस्ट कर कर इस तरह से क्रश कर लिया। हाफ टी स्पून नमक ऐड कर देना है। हम यहाँ पर मसालों का नमक ऐड कर रहे हैं और हमने चिकन का नमक पहले ही ऐड कर दिया था। टू टेबल स्पून यहाँ पर मैं ऑलिव ऑयल ऐड कर रही हूँ और अगर आपके पास ऑलिव ऑयल नहीं है तो आप नॉर्मल ऑयल भी ऐड कर सकते हैं, मस्टर्ड ऑयल भी ऐड कर सकते हैं और रिफाइंड ऑयल यूज़ करते हैं तो वो ऐड कर सकते हैं। और हाँ, अगर आप इसमें कसूरी मेथी का फ्लेवर पसंद नहीं करते तो ऑरिगेनो भी यूज़ कर सकते हैं उसकी जगह। अब देखिए यहाँ पर अच्छे कलर के लिए two pinch red food colour add कर लिया है। एकदम मार्केट वाला बनाएंगे तो वही कलर चाहिए हमें, ये ऑप्शनल है, आप चाहें स्किप भी कर सकते हैं।
अब अच्छे से मसालों को हमने मिक्स कर लिया और चिकन के ऊपर अच्छे से कोट कर लेंगे। ये देखिए सेकंड मैरिनेशन है ये हमारा। अच्छे से दोनों साइड से लगा लीजिए हाथ की मदद से या फिर ब्रश की मदद से। अब ये अच्छे से हमने कोट कर दिया है, अब इसको साइड कर देंगे। तो आज का हमारा जो tandoori chicken है उसको बेक करने वाले हैं हम American Micronic के OTG में, यानी Oven Toaster और Griller में। 49 Litre की कैपेसिटी का है, 2000 वॉट का पावरफुल हीटर है इसमें। और देखिए यहाँ पर कुछ फीचर्स दिए गए हैं और यहाँ पर आपको मैं बता देती हूँ कि इसमें हम क्या-क्या कर सकते हैं। देखिए बेकिंग कर सकते हैं, ग्रिलिंग कर सकते हैं, रोस्ट कर सकते हैं, टोस्ट कर सकते हैं, बहुत सारी वैरायटीज़ ऑफ मेन्यू इसमें बना सकते हैं। तो इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने इसको अनबॉक्स कर लिया है और देखिए काफ़ी अच्छी कैपेसिटी का है और बहुत ही अच्छे एलिगेंट लुक में आता है, ये देख सकते हैं। और इसकी बिल्ड फिनिशिंग बहुत ही बढ़िया है। ये देखिए इस तरह से आपको डबल टफन ग्लास के साथ ये मिल जाता है। American Micronic की ब्रांडिंग मिल जाती है। और ये आता है कूल टच हैंडल के साथ। तक जब हम कुछ बेक कर रहे हैं तो वो हैंडल जो है हमारा वो गर्म नहीं होगा बिल्कुल भी, और जैसे कि अदर जो OTG हैं उसमें गर्म हो जाते हैं। और ये है इसकी बैक साइड, ये देख सकते हैं काफ़ी अच्छी फिनिशिंग में है। और ये है इसकी अपर साइड, ये ऊपर वाली साइड है। और यहाँ पर हम जान लेते हैं, यहाँ पर रोटेटिंग डायल दिए गए हैं। तो यहाँ पर है अपर हीटर thermostat. यहाँ पर आप जो नॉब है उसे घुमाकर जो डिज़ायर आपका TEMPERATURE है उसे सेट कर सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पर दिया गया है TIMER। इस आ, अपनी रेसिपी के अकॉर्डिंग आप अपना टाइम एडजस्ट कर सकते हैं। और ये दिए गए हैं फंक्शन, आप किस तरह की रेसिपी बनाना चाहते हैं, अपर लोअर दोनों हीटर चलाना चाहते हैं तो यहाँ से फंक्शन सेट कर सकते हैं। और ये है लोअर हीटर, आप नीचे वाले रॉड अगर चालू रखना चाहते हैं तो इसका यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको एक इंडिकेटर दिया गया है, देखिए इस तरह का। तो ये हो गए हमारे फंक्शन। अब देखिए इस इसके साथ ही आपको दिया गया है ये हैवी प्लग। और अब इसको देखिए खोल लेते हैं, अंदर की एक्सेसरीज भी देख लेते हैं। तो हमें क्या-क्या मिल जाता है इस अवन के साथ। तो देखिए ये जो इसकी एक्सेसरीज है उसको साइड कर देते हैं। तो यहाँ पर हमें मिल जाती है एक बेकिंग रैक इस तरह की, काफ़ी सॉलिड है। और देखिए ये है क्रम ट्रे। जब भी हम कोई, कोई भी चीज़ इसमें बेक करते हैं तो उसका जो एक्स्ट्रा फूड है वो इस पर गिर जाता है और आसानी से आप इस तरह से इसको निकाल कर क्लीन कर सकते हैं। तो ये है बेकिंग ट्रे, ये देखिए काफ़ी सॉलिड है इस तरह की। और यहाँ पर दिए गए हैं लोअर हीटर और ये है अपर हीटर। दोनों तरह से आप कुकिंग करना चाहते हैं तो इस तरह से कर सकते हैं। और ये है रोटेशन रैक। जब भी आप कोई अपना tandoori chicken बना रहे हैं, पनीर टिक्का बना रहे हैं, चिकन टिक्का बना रहे हैं तो इसमें, इसमें लगाकर आप बेक कर सकते हैं। और जब आपका ये बेक हो जाए तो रोटेशन रैक हैंडल की मदद से आप इसको निकाल सकते हैं, क्योंकि काफ़ी गर्म होता है तो आप इस तरह से इसको निकाल सकते हैं।
और ये है बेकिंग ट्रे। जब भी आप अपना कोई भी फूड या फिर कुकीज़ बेक कर रहे हैं तो इसमें डालकर आप बेक कर सकते हैं। और आप इसको फूड फैचिंग रैक की मदद से इस तरह से निकाल सकते हैं, क्योंकि कुकिंग करने के बाद वो काफ़ी गर्म होता है तो हम हाथ से तो नहीं निकाल सकते, तो आप इसकी मदद से आप इसको पकड़ कर निकाल सकते हैं इजीली। और ये मिल जाता है आपको वारंटी कार्ड। और ये है हमारा इंस्ट्रक्शन मैनुअल। ये है रोटेशन रैक हैंडल, जो उसकी मैंने आपको वीडियो में बताया इसका यूज़ किस तरह से कर सकते हैं। और ये है रोटेशन रैक, जिसे आप tandoori chicken इसमें प्लेस कर सकते हैं, पनीर टिक्का, चिकन टिक्का, बहुत सारी वैरायटीज़ ऑफ मेन्यू आप इसमें बना सकते हैं। ये देखिए इस तरह से आप इसको अंदर प्लेस कर दीजिए और अपनी कुकिंग इजीली कर लीजिए। और ये है फूड फैचिंग रैक, ये देखिए इस तरह की। और ये है हमारी बेकिंग ट्रे, बहुत बड़े साइज़ की है और काफ़ी क्वांटिटी में आप इसमें बेकिंग कर सकते हैं, कुकीज़ वगैरह या tandoori chicken जैसा कि आज मैं बनाने वाली हूँ। तो इसको इस तरह से देखिए खोल लेना है और यहाँ पर हमने ये बेकिंग ट्रे ले ली है और चिकन को इस तरह से प्लेस कर देना है। देखिए इसमें ऐड कर लीजिए, क्योंकि हमने इसमें ऑयल वगैरह पहले ही लगाया हुआ है, जो मसाला मैं इसको मैरिनेट किया था। अब इसको देखिए बंद कर देंगे, बहुत ही इजीली हमने प्लेस कर दिया है, इसको बंद कर दिया है। इसका TIMER सेट करेंगे 200 डिग्री पर। ये देखिए तो हमने इसको 200 डिग्री पर सेट कर लिया है और इसका टाइम लगाएंगे हम, तो 50 मिनट का यहाँ पर मैं TIMER सेट कर रही हूँ। ये देखिए लोअर हीटर अपर हीटर दोनों ऑन कर दिए हैं मैंने 200 डिग्री पर। तो बस इसको बेक करेंगे और देखेंगे 50 मिनट बाद। तो यहाँ पर देखिए 50 मिनट हो चुके हैं। अब उनको यहाँ पर हम देखिए खोल लिया है और इसको निकाल लेते हैं फूड फैचिंग रैक की मदद से इस तरह से, क्योंकि काफ़ी गर्म है। और ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से ये बेक हुआ है। अगर आप इस OTG को बाय करना चाहते हैं यानी परचेस करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो बहुत ही ईजिली ये हमारा tandoori chicken restaurant style bake हो चुका है अमेरिकन माइक्रोनिक के OTG यानी Oven Toaster Griller में। देखिए बहुत ही ईजिली बस इसको हम सर्व करेंगे। ये देखिए थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल करेंगे, थोड़ा सा नींबू और ये टेस्टी और डिलीशियस सा चिकन आप सबको खिलाइए, बनाइए और अपनी तारीफ़ें पाइए। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से ये कुक हुआ है, ये देख सकते हैं। तो बहुत ये देखिए जब भी आप ट्राई करते हैं ये रेसिपी तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।